हेलो मैं दियर फ्रेंड वेल्कम बैक तो मैं चैनल इफ्यू हाव नोट सब्सक्राइब प्रेश दे बेल इकन हिट दे लाइक बटन अलसो फ्रेंड जैसे कि आप जानते हैं मैं डेली एक वीडियो लेकाता हूं अगर आप इंग्लिस पिकिंग करना चाते हैं इस वीडियो इस पैनेश एफो ओगर आप कंपेटिटिव एक्जाम की त्यारी करने तो डेफिनेटली इट विल हैल्प यू आउट इन ट्रेकिंग ओल यूर एक्जाम्स तो स्टार्ट करते हैं विदाउट फ़र्द दू किप अप दप्रेशर कीप अप कीप का वता है कंटिनू रखना प्रोग्रेस करना स्टार्ट करते हैं तो बोलते हैं जस्ट कीप कीप प्रोलिंग तो वैसे कीप अप रखना प्रेशर प्रेशर को रखना यह आटिकल है इंडिया और पकिस्तान के 2611 टेक वा था उसमें वंदे को सजाल मिलने के रिलेटिट एक आर्टिकल है और इंडिया मस्तिख दा एक्साडिशन एक्साड़िया प्रेशन एक्साड़िया मंघा चाहिए मतलब ऑपकिस्तान सी इ perspectives यह बंदा वो, for his role in the Mumbai attack, उसका रोज जो है, Mumbai attack के लिए, reports in Pakistan newspaper, report क्या है, पाकिस्तान के newspaper में, that a Pakistani court has convicted Sajid Majid Mir, इसका नाम है Sajid Majid Mir, तो has convicted, has वापकी third form, उसको convicted कर दिया है, तो यह present perfectence होता है, जब कोई काम कर दिया होता है, तो उसको कुछ करते हैं, तो बोल गाएं कि, court has convicted Sajid Majid Mir, one of men, कौन है यह, one of men who planned, जिसने प्लान किया था, past tense है, who planned, प्लान किया था, the Mumbai 2611 attack, on terror financing charging, terror financing मतलब जो terrorism के लिए पैसा आता है, finance किया, उसने पैसा आया, charges के लिए, is welcome proof, यह क्या है, welcome proof है, बहुत अच्छा, मतलब बढ़िया प्रूफ है, that the search for each of mastermind, the search for each of mastermind, जो भी mastermind थे, must never, never be given up on, never be given up, तो देखो, never कभी नहीं, must never, मतलब यह compulsory है, must जरूरी है, never be given up, given up क्योंता है, give up तो हो जाता है, कि चीज़ को रेलिंग को करना, छोड़ देना, मालो आप give up कर दे, तो don't give up, मतलब बीच में मत छोड़ो काम को, तो never be given up on, give up on, अगर तीनों लगा देना, तो इसका, अलग मतलब बजलता है, given upon का मतलब बरोसा नहीं छोड़ना चाहिए, बरोसा, विश्वास नहीं छोड़ना चाहिए, विश्वास नहीं छोड़ना चाहिए, तो never be given up on, give up on मतलब बरोसा, in the case of mere, पाकिस्तान security agency, जो पाकिस्तान की security agency है, हैड गोन, हैड वब की third form, past perfect tense, मतलब जो यह पाकिस्तान की security agency कर चुकी थी, पहली past में, so far, so far का मतलब होता है, अब तक, अब तक, जैसे बोलते हैं, so far I was alone, अब तक मैं अकेला था, so far, तो as to, इसके साथ आगला भी है, as to, as to का मतलब होता है, related to the particular topic, मानलों बोलते हैं कि, he didn't told me, उसने नहीं बताया, he didn't tell me, he didn't tell me, he didn't tell me as to how to cross the barrier, तो as to, मतलब उससे कोई related चीज़े होते हैं, बोलते हैं, तब उससे पहले as to लगाते हैं कि, उसने यह नहीं बता, मुझे फिर क्या, उस क्या का मतलब as to होता है, क्या, कैसे जाना है, तो उसका मतलब, so far, अब तक as to, की, falsely declare him dead, उसने falsely जूठे से declare कर दिया था, पाकिस्तान की security agency ने, he was reportedly, मतलब reportedly इस लिए उसका करते हैं कि, confirmatory news, निजवेपर के पास news, जो इस लिए reportedly, मतलब बताया गया था, sentence to more than 15 years in jail, जो उसको सजा दी गए थी, 15 साल jail में, and he is serving his term in Lahore jail, जो सर्व कर रहा था, Lahore jail में अपनी term, जो उसका time था, मिस, like, मेर दा, ELITS, ELITS, LASKRE तो इबाज, जो वहां की terrorist organization, LASKRE तो बाज, former deputy chief, former deputy chief, कुंसा international operation has been wanted for his role in the recruitment for 26-11 attack, तो जो LASKRE तो बाज का former deputy chief था, वहां का international operation, इसका क्या नाम था, international operation has been wanted, तो वो has been wanted, has been word, वह की third form का क्या मतलब होगा, कि भाई, ये passive tense है, passive tense में कैसे बोलते हैं कि, वो चाहा जाहा रहा था, has been wanted, उसको मतलब जरूरत थी, for his role, उसके role के लिए, in recruitment for the 27th recruitment करने के लिए, 26-11 attack के लिए, being an handler of for David Hadley, handler मतलब उसके कामों को hand करता था, being, जैसे बोलते हैं, being the gentleman, you have to behave properly, being the handler, वो उसका handler होने के नाते, for David Hadley, who carried out the reckonsence for the Laskaray Taiba during the several visits to India, तो David Hadley बंदे ने जैसु सी की बार बार आके यहां बे विजिट करके, Laskaray Taiba के लिए, रेकने सेंस बोलते हैं, several visits to India, and for being, in the Karachi control room, Karachi के control room में, during the Mumbai seas, Mumbai जब बंद हुआ था, ब्लोक हुआ था, तो उस टाइम पे, control room में काम करता था, यह Karachi में, Hadley named Meir in his deposition, to US court, deposition मतलब, जो, क्या है, एक तो, जैसे river, मिटी ले कहते हैं, उसको deposition बोलते हैं, but deposition जैसे उसने अपना, उस वहां पे बाद बताई, US court में, तो, after he was given a plea bargain, plea bargain मतलब, उसको बताए गया कि, भाई, एडिजेस्ट कर लेंगे, प्ली, जैसे plea होता है, याचना, और bargain मतलब, उसको, सोदाए बाजे वाली, नीचे, तो, plea bargain में, उसने बता दिया कि, भाई, जो deposition था, और, Hadley ने, यह, अपना से विकार किया, इस बात को कि, वो, उसने बहुत सारे, विजिट किये इंडिया में, और, उसने जासू सी की, चबिस गयार अटेक के लिए, एस वेल एस इन दा डिपोजिशन वाया, वीडियो लिंक, वीडियो लिंक के द्वारा, जो, उसने भी, अचेप्ट किया, 2611 ट्राइल इंडिया, मीर इस आल्सो वांटिड फॉर लस्करे था वाइबा कॉंस्परेशी तू अटेक इन डानिश न्यूजपेपर तो लस्करे था वाइबा कॉंस्परेशी को टू अटेक दानिश न्यूजपेपर है, जो, अक्यूज ओफ जिस पर क्या दोस्ट लगा हुआ है, पॉब्लिसिंग ब्लास्पेमिस, ब्लास्पेमिस मतलब निंदा करने वाला कार्टून एंड बॉम एड न्यूक्लियर इंस्टालेशन इन अस्टेलिया, तो उस पर दो चीज लगे हुए है, दानिश न्यूजपे पर का जो इसने ब्लास्पेमिस, ब्लास्पेमिका था, गोड की बुराई करना, आलला ही बुराई करना, उस पर भी अटाक करना या बॉम कहां पर, ऑस्टेलिया में भी नुक्लियर इंस्टालेशन पर भी उसके, मतलब वह था, उस पर चार्जी थे, चाहता था वो, और ही था, और ही बॉम कंश्टर विसकरी जोवाई अपरेटिव, यह रहाई करना, ने खेटरवह पर चाहता था था, तो पर लुए था, प्लिजग तो, पर चाहता ही, बुराई का बॉम कहां परुब सक्टालेशन पर चाहता बना, यह था, ब्लते लिए, प्लिए ने मिश्ची जो मीर जाफर ये मीर बंदा है उसका कण्विक्षिन अप्यर्स उसका जो कन्विक्षिन सजा है अप्यर्स टू भी लिंग्ट यह ऐसा लग रहा कि उससे लिंक है किसी लिंक है final stages of the Pakistan Gray Listing at the FATF this June इस जून में पकिस्तान को FATF के ग्रेलिस्ट में FATF के Financial Action Task Force और जी सेवन की गंट्री की एक और इसमें क्या एक पैरलेल और इसमें यह जो टर्रिस्ट मालव टर्रेट्स फंडिंग होती है या तो इसको भी यह जो सपोर्ट कर रहे है मीर को इसलिए इसको ग्रेलिस्ट में रखा गया and that voted to allow on-site visits in Pakistan with a view to delisting its next in the next few months तो यह बोल रहे हैं कि भाई on-site visit करेंगे वहां जाके पाकिस्तान में यह फटीए फ़ोर्सिज मंदे जो अन वी टू डिलिस्टिंग करेंगे लिस्ट ले नेक्स्ट कुछ अगले महिनों में वाइल मीर इस नोट एक्चुली ओन दा यूएन सेक्योर्टी कांसिल वन टॉट शिक्स लिस्ट यूएन सेक्योर्टी कांसिल में रिजुलुशन आ ले मिर को नहीं रखा गया था फ्रेक्वेंटली ब्रॉट द्स नेम अप टू एफ टीयफ वेस्ट कंटिर जो वेस्टर्म कंट्री हो बार-बार ले कि आते हैं ये पाकिस्तान इसको स्पोर्ट कर रहा है बटो रिटकरते हैं कि पाकिस्तान सक्षेश्फुली convicted leaders of terrorist group वो डिमांड करते है पाकिस्तान को कि आपके जो terrorist group है उसका conviction conviction की दिए सजा दीजिए इस मेर इस इंफेक्ट बहाइंड बार अगर मेर मालो बहाइंड बार जेल में है नियर देली मस्ट मूव क्विकली तो डिमांड इस एक्स्टरडिशन Mr. New Delhi को क्या है डिमांड करना चाहिए उसका extradition to stand for trial मतलब उसको trial के खड़ा करने के लिए यहां पर इन इंडिया तो उसको यहां के लागे कट-कड़े में खड़ा करना चाहिए admittedly मतलब स्विकार करने की बात है इस इस ए वर्चुली इंपोसिबल टास्क अकर मानलों इसको एड़ेट करें तो वर्चुली क्या है नेट के रूपशी इंपोसिबल टास्क है गीवन दा पूर स्टेट ऑफ बाइलेटरल टाइज दोनों देश्व की बाइलेटरल टाइज बिल्कुल पूर स्टेट में है न्यू दिल्ली मस्ट आल्सो रेक्टिफाई रेक्टिफाई करना चाहिए ठीक करना चाहिए दा एरर इन नोट पर स्विंग मीर मेर्स एड़ेशन तो दी उन्सी लिस्ट तसवार तो अभी तक जो इंडिया ने उसको उन स्कूर्टी काउंस अगे लाज टर्रेस्ट फरेंसिंग के लिए नहीं है विद हाफीज सेयद जैसे जैसे हाफीज सेयद जाकिरूर रहमान लकवी और लस्करे थोईबा मेंबर्स इस नेसेशरी टू कीप स्पोर्ट लाइट उन मीर स्पोर्ट लाइट मतलब जैसे एक्टर घूमता ना स्पोर में रखना है गीवन दप्रिडा अलेक्टिट टरफ जाधा दे रहा हम तो बॉलने कि यह दिया गया है कि परिडिया लेक्षिन है पकिस्तान गौर्रमेंट का रिवर्स करने गा उसके जो सजा है and reducing the sentence of the terrorist once the heat from international agency reduces मान लो अगर FATF or international agency heat अपने reduce कर देंगे उस्चे में कम हो जाएंगे तो उसकी सजा कम कर देंगे this will be particularly important यह will be होगा this will be मान लो क्या है this will be कैसे यूज़ करते हैं आपने सुना होगा कि be के साथ तो will be के साथ तो वर्व की first form और आई एंज़ आता है बट यहां पर तो आया नहीं वाए तो यह आपके simple sentence जैसे future continuous sentence पढ़ा होगा तो he will be doing lunch tomorrow at this point of time वो है उस टाइम पर lunch कर रहा होगा तो कर रहा होगा तो उसके यहां पर यहां पर क्या देखो इस विल भी यहां पर तो फिर वर्व की first form और यह नहीं तो यह का क्या मतलब होता है होना वी का मतलब हिंदी में होना भी होता है है कि में वर्प में उसला तो विल बी तो अपर पर्टिक्रमर इबार इंपोर्टंट सपेशले यह स्ऩुखेंड क्श्रीट एस भौ रिप्रिव क्या हता है सजा क्टों आखिक वहते एंवर्ब क्ध टॉ एश्चिय व ने अक्टूबर अक्टूबर में वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि अपने आपको ग्रेलेशने से कर एंडिन मस्ट बी मेड क्लियर यह क्लियर करना चाहिए इस चीज़ को कोई टास्क आट किया उसको फोलो करेगी दा लीगल प्रोशेस अगेंस इच उप मैं बहुत ही मतलब इंपोर्टेंट अर्टिकल है इसमें बहुत सारे वोकेबलरी वर्ड आये मैंने आपको बता दिया ऐसे ही आपने कनवर्सेशन को इंप्रूव कीजिए बहुत सारे वोकेबलरी वर्ड आपको मेरी प्लेरिस्ट में मिलेंगे यूपेसी की तियारी करने के लिए भी बहुत सारा कंटेंट मिलेगा दो नट वर्ड जस्ट कीप कंटिनुई और प्रिपेशन ओके फ्रेंट्स बाइफ और टुड़े नेट एंड हम डिसकस करेंगे आगे वोकेबलरी वर्ड जो फर्ड ऑफ्य है सीज मतलब ब्लोक कर देना की सिज को बोलताने की सिजर आते हैं सीजर b deaf ब्लोक करने स्राउंड करते हैं उसको भी सीज बोलते हैं उसका अइटम सेज्ट कर दिया सी बी नarted years कांस्पिरेशी सदियां तर प्लान जो होता है गहरी योजना एक्स्टाडिशन परत्याइप रंट मतलब किसी तुवो निकल बाना वहां से एक्स्टाडिशन प्रीडियलेक्शन होता है जुकाओ किसी चीज़ का प्रोक्लेविटी भी बोलते हैं प्रोक्लेविटी इसका सिनोनिम्स होता है प्रीडियलेक्शन भी बोलते हैं तो इसको जुकाओ है इसका इन्कलिनेशन रिप्रीव होता है माफ कर देना मरतिव जंड से the judge granted him a last mint reprieve keep up keep up continue करना often they had to pause to allow him to keep up often they had to pause देखो इसकी हिंदी बहुत ही अच्छे सीख सकती है often क्या था प्राइ they had to had to जैसे have है you have to मतलब ये must का replacement होता है you have to work this you have to work hard तो ऐसे है ये have to का past है had to they had to pass pause, pause मतलब रोकना किसी चीज़ को to allow him to keep up उसको रोकने के लिए him to keep up continue रोकने के लिए keep up the good work ऐसे ही बोलते है given upon होता है भरूशा रखना to stop having faith to believe in someone or something give up on मतलब छोड़ देना to stop having faith किसी में विश्वास कर देना छोड़ देना they were not about to give up on their heroes so easily तो they were not about to give up about to give up on मतलब भरूशा their heroes so easily अपने hero पर अपना faith छोड़ने वाले नहीं थे as to का मतलब होता है कि about a particular thing concerning मतलब एक किसी विशेश वस्तु के विशेमें या से समबदी थे जैसे I was given no instruction यह बोलें कि मुझे कोई instruction नहीं मिली I was given no instruction तो मुझे कोई instruction नहीं दी गई as to as to मतलब के समबद में how to begin कैसे start करना है deposition of the king जैसे सत्ता को हटाने का पद चुएती उसको किसी को position से अटाने का deposition brought to justice नहीं लगे सामने लेके आना I hope आपको समझ मैं होगा share करते रहिए